इस मुख्य पाठ्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Prachin Nyay के आधार इस विषय के अंतर्गत आज हेत्वाभास विषय पर चर्चा करेंगे। पूर्व निरूपित विषय के अंतर्गत नैयायिकों के जो सोलह पदार्थ हैं, उनमें जो वाद जल्प वितंडा पदार्थ हैं, उनका विचार पूर्व पाठ्यक्रम में आचार्यों ने किया है। संप्रति हेत्वाभास पदार्थ के ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं। उक्त विषय के अंतर्गत हेत्वाभास पदार्थ स्वीकार में युक्ति एवं हेत्वाभास के निरूपण में संगति, हेत्वाभास पद के व्युत्पत्ति एवं सद्धेतु और असद्धेतु के स्वरूप का निर्वचन तथा हेत्वाभास के लक्षण का विचार करेंगे। वस्तुतः अनुमान के अंतर्गत हमने जैसे पक्ष, साध्य और हेतु एवं दृष्टांत को अंगरूप में स्वीकार करते हैं, तदनुरूप जो सद्धेतु होते हैं वो जैसे अपने साध्य को सिद्ध करने में समर्थ होते हैं, उसके विपरीत हेतु कौन हो सकते हैं, ऐसी यदि शिष्य के मन में जिज्ञासा होती है, उस जिज्ञासा के निवारण के लिए हमें असद्धेतु का भी निरूपण करना आवश्यक है। इसीलिए उस असद्धेतु के निरूपण प्रसंग को ही हेत्वाभास के रूप में अभिहित किया गया है। वस्तुतः सूत्रकार ने हेत्वाभास के निरूपण के प्रसंग में कोई संगति इत्यादि का कोई विश्लेषण नहीं किया है। परवर्ती नव्य न्याय के आचार्यों ने हेत्वाभास के निरूपण में पहले तत्वचिंतामणिकार गंगेशोपाध्याय ने वहाँ पर तत्व निर्णय विजय प्रयोजकत्वात् हेत्वाभासा निरूप्यन्ते, अर्थात अथ हेत्वाभासा तत्व निर्णय विजय प्रयोजकत्वात् निरूप्यन्ते, अर्थात एक कार्यकारित्व संगति से ही हेत्वाभास का निरूपण किया गया है। अर्थात सद्धेतु का निरूपण से जैसे हमको तत्व ज्ञान होता है, उसी तरह असद्धेतु का निरूपण निरूपण भी तत्व निर्णय के प्रयोजक हैं, इसीलिए असद्धेतु का भी निरूपण किया जाता है। परवर्ती आचार्य रघुनाथ शिरोमणि ने पूर्वोक्त संगति को स्वीकार करते हुए भी एक प्रसंग संगति का भी उन्होंने उल्लेख किया है। अर्थात अवयव ग्रंथ के निरूपण के पश्चात व्याप्ति पक्षधर्मता से रहित असद हेतु के निरूपण में प्रसंग संगति भी विद्यमान है। प्रसंग संगति का लक्षण यह है, स्मृतस्य उपेक्षा अनर्हत्वम, अर्थात जो स्मृति का विषय हो और द्वेष का विषय न हो, स्मृति विषयता अवच्छेदकत्वे सति द्वेष विषयता अनवच्छेदकत्वमेव प्रसंगत्व, ऐसा प्रसंग संगति का लक्षण उन्होंने प्रदर्शित करते हुए हेत्वाभास के निरूपण में प्रसंग संगति को भी उन्होंने प्रदर्शित किया है। हेत्वाभास पद के व्युत्पत्ति के दृष्टि में हम दो अर्थ प्राप्त करते हैं। हेतु हो आभासा हेत्वाभासा, हेतुवद आभासन्ते इति हेत्वाभासा। यदि हम हेतुवद आभासन्ते ऐसी व्युत्पत्ति स्वीकार करते हैं तो हेत्वाभास शब्द का अर्थ होता है दुष्ट हेतु, एवं हेतु आभास इति यदि हेत्वाभास का अर्थ व्युत्पत्ति स्वीकार करते हैं तो हेत्वाभास शब्द का अर्थ होता है हेतु दोष। सद्धेतु और असद्धेतु इनमें यही अंतर है। जिस हेतु में व्याप्ति और पक्षधर्मता युक्त होंगे वो हेतु सद्धेतु होंगे। जैसे पर्वतो वन्यमान धूमाद इत्यादि स्थलों में धूम हेतु में वन्य की व्याप्ति विद्यमान है और पर्वतवृत्तिता भी धूम में विद्यमान है, इसीलिए धूम हेतु को हम सद्धेतु मानते हैं। किंतु हृदो वन्यमान धूमाद इत्यादि स्थल में यद्यपि वन्य की व्याप्ति धूम में है, तथापि हृदवृत्तिता धूम में न होने के कारण व्याप्ति पक्षमता रहित होने से यह हेतु अर्थात हृदय पक्ष का वन्य साध्य का स्थलीय धूम हेतु को हम असद हेतु के रूप में स्वीकार करते हैं, क्योंकि उस हेतु में व्याप्ति के रहते हुए भी पक्षधर्मता का विद्यमान होने से व्याप्ति पक्षमता रहितत्व है, अतः वह असद हेतु है। और जिस हेतु में व्याप्ति पक्षधर्मता उभय रहते हैं उसको हम सद हेतु कहते हैं। वर्तमान हेत्वाभास के लक्षण के संदर्भ में यह प्राप्त होता है, सूत्रकार ने केवल विभाग ही हेत्वाभास के किया है, किंतु कहीं भी उन्होंने हेत्वाभास का सामान्य लक्षण का प्रतिपादन नहीं किया है। किंतु परवर्ती आचार्य नव्य नैयायिकों ने विशेषतः तत्वचिंतामणिकार ने हेत्वाभास के निरूपण के प्रसंग में तीन लक्षण का उपादन किया है। अनुमिति कारणीभूता भाव प्रतियोगी यथार्थ ज्ञान विषयत्वम प्रथम लक्षण है। यद विषयकत्वेन ज्ञानस्य अनुमिति विरोधित्वं तत्त्वं द्वितीय लक्षण है और ज्ञायमानं सद अनुमिति प्रतिबंधकत्वं तत्त्वं तृतीय लक्षण है।
अनुमिति कारणीभूताभाव प्रतियोगी यथार्थ ज्ञान विषयत्व ऐसा जो हेत्वाभास का प्रथम लक्षण है, उस लक्षण में कारणीभूताभाव प्रतियोगित्व जो पदार्थ है उसको हम प्रतिबंधक कहते हैं। अर्थात अनुमिति प्रतिबंधक यथार्थ ज्ञान विषयत्व को हम हेत्वाभास के रूप में स्वीकार करते हैं। वर्तमान हृदोवन्यमान धूमात एतस्थल में पक्ष साध्यवान इस प्रकार अनुमिति के लक्षण को स्वीकार करते हुए हृदोवन्यमान इत्याकार का अनुमिति पद से ही अनुमिति का ग्रहण किया जाता है। अनुमिति का प्रतिबंधक जो यथार्थ ज्ञान तद्वत्ता बुद्धि के प्रति तदभावत्ता बुद्धि के प्रतिबंधक प्रतिबंधक होने के कारण हृदोवन्यमान इस प्रकार अनुमिति के प्रति प्रतिबंधक जो यथार्थ ज्ञान है वन्य भाववान हृदय इत्याकार का बाधक ज्ञान है। बाधक ज्ञान विषयत्व बाद में विद्यमान है, किंतु बाधित में न जाने के कारण जो अव्याप्ति होती है उसके लिए भी एक परंपरा संबंध कल्पना करके स्वविशिष्ट स्वज्ञान विषय प्रकृत हेतुतावच्छेदवत्व संबंध की कल्पना करते हुए उसके लक्षण जो है समन्वय की जाती है हेतु में, अतः हेतु बाधित होता है, ऐसा ही प्रतिपादन आचार्यों ने किया है। और प्रथम लक्षण में घटक यदि अनुमिति पदार्थ को केवल अनुमिति मात्र पर रखेंगे तो बाधादि ज्ञान की जो है वो अनुमिति के प्रतिबंधक होने पर भी, अर्थात अनुमिति की प्रतिबंधकता बाधादि ज्ञान निष्ठा होने पर भी व्यभिचार आदि ज्ञान जो है वो साक्षात अनुमिति के प्रतिबंधक नहीं होते हैं। अतः अनुमिति पद को अनुमिति करण पर यदि रखते हैं तो व्यभिचारादि ज्ञान में लक्षण समन्वय होने पर भी बाधादि में समन्वय नहीं हो पाएगा। इसलिए अजहत स्वार्थ लक्षणा से ही अनुमिति तत्करणान्यतर परक ही अनुमिति मानना ही पड़ेगा। अर्थात अनुमिति तत्करणान्यतर प्रतिबंधक यथार्थ ज्ञान विषयत्व तत्व हेत्वाभासत्व, ऐसा ही प्रथम लक्षण का विचार करना ही पड़ेगा। उसके बाद यथार्थ पद से अघटित अर्थात भ्रमादि स्थल में सद्हेतु स्थल में अतिव्याप्ति परिहार करने के लिए भ्रमात्मक बाधक ज्ञान को लेकर जो अतिव्याप्ति होती है उसके परिहार करने के लिए हमने यथार्थ पद दिया गया है। किंतु विशिष्ट विषयकत्वेन प्रतिबंधकता स्वीकार करने पर यथार्थ पद का कोई प्रयोजन नहीं रहता है। इसीलिए यथार्थ पद से अघटित द्वितीय लक्षण का प्रतिपादन तत्व चिंतामणिकार ने किया है। यद विषयकत्वेन लिंग ज्ञान से अनुमिति प्रतिबंधकत्व तत्व, वहाँ पर भी लिंग पद जो है अविवक्षित है, इसका कोई प्रयोजन नहीं है, ऐसा ही दीर्घिकार ने भी अपने ग्रंथों में प्रदर्शित किया है। वहाँ भी जतपद से हमको दोष लेना है। दोष विषय का ज्ञान माने वन्य भाववान हृदय इत्याकार का बाध विषय ज्ञान हृदो वन्यमान इत्याकार का अनुमिति का प्रतिबंधक है, अतः तत्व जो है उस बाध में जाएगा एवं तद्वत्ता जो है स्वज्ञान विषय प्रकृति हितावच्यत्व संबंध से बाधित हेतु में जाएगी। इस प्रकार लक्षण समन्वय हम कर सकते हैं।
इसके पश्चात जहां आहार्य ज्ञान इत्यादि को लेकर कोई प्रतिबंधक नहीं बन पाता है, ऐसी दशा में भी द्वितीय लक्षण में अनाहार्य प्रामाण्य ज्ञान अनस्कंदितत्व भी आपको निश्चय में विशेषण देना ही पड़ेगा, ऐसा भी प्रतिपादन किया गया। अंततो गत्वा ज्ञायमानम सत अनुमिति प्रतिबंधकत्वम तत्वम, ऐसा ही लक्षण तृतीय लक्षण के रूप में पर्यवसित आचार्यों ने किया है। अर्थात ज्ञायमानम सद अनुमिति प्रतिबंधकत्वम तत्वम हेत्वाभासत्वम इति तृतीय लक्षण का जो पर्यवसान किया गया, ज्ञायमान लिंग को यद्यपि अनुमिति का करण नहीं माना जाता है, पर तथापि तत्व चिंतामणिकार ने इस प्रकार की ज्ञायमानम सत अनुमिति प्रतिबंधकत्वम इस प्रकार ज्ञायमान लिंग को भी कदाचित करण के रूप में स्वीकार किया है, ये हमको परिलक्षित होता है। इसी प्रकार हमने हेत्वाभास के व्युत्पत्ति एवं हेत्वाभास के लक्षण को विचार करते हुए यहीं विराम देते हैं। धन्यवाद। नमो नमः।